नव थिये टर कर्म, स्तबक चार, नट व्यवस्थापक केंद्री, ओगणीसो साहिट थी, ओगणीसो निव नव नाट्य कर्मने चार दाईका थाया जे, चंद्रवदन महता अने कनईय लाल मुँशी ए, जश्वंत ठाकर अने जैशंकर सुंद्री ए, इप्टा अने नट मंडल, रंग मंडले अने भरत नाट्य पीठे, भारतिय विद्या भवन अने नाट्य विद्या मंदिरे, तेमज रसीकलाल परिख अने प्रागजी डोसाए, इटले के नाम बोलता मौ भराय जाए एवा धुरन धरोए, एने पलोटी पलोटी ने अनेक रिते सम्रुद्ध कर्यूंजे, ते माटे कारण भूच्छे 1922-1949 नी वच्चे जुस्सा भेर थायेली जेहाद, 1949 थी, 1959 नी वच्चे कला लक्षी नाट्य मंडोलोनी रच्णा, अने 1959 थी, 1916 नी वच्चे बब्बे दिगदर्शकोंने केंद्र स्थाने बैसाडीने नकर पाये मुकायेली नाट्य तालिम, आ चालीस वर्षोमा अने कांकी अने एकांकियोनू छाती फुलावा जिव ना गोरकी, प्रिस्ली अने लोरका ना थाया, अगाव प्रगट थायेला नाटकोना पुस्तकोंनी धूल जो खंखेराई तो एमा पसंद थाया राईनो पर्वत अने मिथ्या भिमान, जैरे भगीनी भाशाओ मा थी आव्यां टागोर ना नाटको अने शरत चंद्रनी आ चार दाईकामा अने विशेश्टो छिल्ला दाईकामा अने तेई, सुंद्री, रसिकलाल परिख अने चंद्रवदन महताना हाथे भवाई ने भूंडी कहवाना एमना पुरोगामियों ना अपकृत्यनू उंडी कलाद रष्टी थी प्रायश्चित थायूं भवाई ना विशेश्ट तत्वों ने आमेज करता नवाशकवर्ती प्रायोगो एमने हाथे थाया। दाखला तरीके मेना गुर्जरी, मिथ्या भिमान अने होहो लिकानी रंग रचनाओमा नटो ने ओटलो आपवा चंद्रवदन महता जेवाय टहल नाखी अने रेडियो जेवा समुह माध्यममा अने एक नटो लेखाकोने पडोटी ने एमनो रंग भूमी प्रेम टकावी राख्यो। एबुस्तिका आस्तबकना पुख्त वातावरणने सुचीत करे छे। प्रारंबे आ नट व्यवस्थापके संभाल पूर्वक डग मांडया अने पची भारे काबिल्यत अने होश्यारी थी समग्र थीयटर कर्मने सर करीली दूं। आईएंटी प्रवीन अने सरीता अने आनो पहलो जगमकतो सितारो ते महंतू अने अभ्यास द्रश्टी धरावतो प्रवीन जोशी। ओगणिसो एककावन थी ओगणिसो साहिट वच्चे किटलांक प्रयोगशिल एकांकियों मां तरवरिया जुवान तरीके अभिनाई करी साथो साथ किटलांक अनेकांकियों मां निर्माण दिगदर्शन संभाली थीयटर ना कला कसब ने आत्मसात करी ओगणिसो एकसट मां आईएंटी द्वारा योजायल नाट्य महोच्चों मां प्रवीन जोशी दिगदर्शक तरीके बहार आव्या ओगणिसो बासट मां त्रोन नाटकों मां एमने करेला दिगदर्शन थी आईएंटी ना मंत्री दामू जवेरी नी नजर एमना पर स्थिर थाई ओगणिसो त्रहेंट मां आईएंटी मां जोडाई एमने पहलू नाटक सर्जियूं मोगराना साप अभिनाय अने दिगदर्शन मांटे ए नाटक सहित एमने चार पूरसकारों मलया ओगणिसो त्रहेंट मां श्याम गुलाल नाटक मांटे राज्य नाट्यस परधा मां छ इनामों मलया ओगणिसो चौसट मां कोईनो लाडक वायो आवियूं आर्थर मिलर ना All My Sons पर्थी एनु नाट्यां तर पण प्रवीन जोशियेज कर्यूं हतुं ए पची नोधपात्र शत प्रयोगी नाटक मंजु मंजु उगणिसो पासट मानस नामे कारागार ट्वेल्व एंग्री मैननो अनुवाद उगणिसो चासट तिलोत्तमा रबेक्कानु रुपांतर चंदर्वो उगणिसो पासट सप्त पदी उगणिसो सडशट अगन खेल शांतता कोट चालु अहेनु रुपांतर उगणिसो अडशट तैंक यू मिस्टर ग्लाद उगणि विराण चोकमा उगणिसो अगनसित्तेर अने मधुरायनु कुमारनी अगाशी उगणिसो बहत्तेर। तथा तक्ताना तक्नीकी कसब उपर हम्मेशा खोब ध्यान आपियू हतु। नवू नवू करवानो उनमेश हतो एमा। मोल टेलिविजिन ना नाटक मानस नामे कारागार ने यमने तक्ता पर रजू करियू हतु। तो लोकसंगीत आने तलपदू जीवन जीलियूं मोती व संतु रंगीली 1913 एने गुजरात ने आपियू। आ व्यक्तिनी चपल द्रष्टी माथी सारो कलाकार छटकी न शकतो। जुनी रंगभूमीमा निवडेली नटी सरीता खटाओ। हवे जोशी। ने नवी रंगभूमीमा एने पोताना सत्थवारे स्थापी। पोताना नान भाई अर्विंद जोशी ने पन एज रिते रंगभूमीनी ताली मापी। एना अभिनए वर्तोल मा आवां कलाकारों ने पन प्रविन जोशी आकरशे शक्या। अर्विंद ठककर, विश्णुकुमार व्यास, तारक महता, सुरेश राजडा, परेश रावल, सुजाता महता वगेरे। एमाना केटला के नाटकोनु दिखदर्शन पन करिय। ओगणी सो एसी माँ प्रविन जोशी ये जगतनी रंगभूमी पर थी विदायली धी, त्यारे गुजराती रंगभूमीना त्रण त्रण दायका सुधी लोगप्रिय बनी रहेला, ए लाड़का नट दिख दर्शक विशे सउन ने लागियूं कि जाने मध्याहने सुर्यास्त थयों। कैवूं होई तो अलबत कई शकाए कि आनाजेवी व्यक्तिये पलोठी वाली ने लेखको साथे काम करवूं जोईतू हतूं। एवूं पन कई शकाए कि कुमार पछी मधुराय पासे एने बीजा मवलिकज नाटको लखावा जोईता हतां। जो कि तेज हतां। प्रविन ने तो सवे एज कहिँूं। तने गमे ते तुम कर, तने गमशे ते अमने गमशे। प्रविन जोशी जेवा नट दिगदर्शक ने आटली मुक्ती अने तेना पहला भारेलो अगनी रमनलाल पारा तखतानो कसब खूब सारी रिते नाणी जोवायो। भारेलो अगनी नाटक माटे आ संस्थाये नारण मिस्त्री पासे मुंबईना रंग भवनना विशाल रंगमंचने डाबे जमने अने अग्र भागमा लंबावयो। एमा द्रश्य संयोजन गोल फरता रंगमंचे रजु थयू हतु। मोती वेराना चोकमा नाटकमा प्रथम वार स्ट्रोब लाइट प्रयोजाई हती। ए पछी तो मनसुख जोशी, गौतम जोशी अने विजय कापडिया जेवाये सन्नी वेश अने प्रकाश आयोजन मा अनेक प्रयोगों करया। इरानी शेट साथे कामकर प्रविन जोशी ने तख्ता पर प्रवेशेला सरीता खटाऊ, आईएंटी ना मोती वेराना चोकमा नाटकमा गलालनी भूमी का भजववा जोडाया। अने त्यार्थी, आईएंटी अने प्रविन जोशी ए आ अभिनित्रीने एवीतो कंडारी आपी, के चंदर्वोनी रम त्यार युवती सप्त पदीमा नवारूपे प्रवेशी, तो वडि कुमारनी अगाशीनी भाभी अने संतु रंगिलीनी मालन सरीता नी खुदनी पात्र निरूपणनी क्षमता सिध्ध करिया आपे चे। पत्ता नी जोड थी कारकिर्दीनो आरंब करियो। जगदिश शाहे बजवेली। जगदिश शाहे बहुरूपी। लालू शाहे जोके ए पहला इप्टा मां उग्णिसो चेतालिस मां प्रथमवार कल्याणी नाटक मां अभिनाई करियो हतो। उग्णिसो अड़ तालिस मां रंगभूमी संस्था मां सुत्रधार बनी नर्बंका इप्सन पर थी। वड अने टेटा जियो तिंद्र दवे अने राणी नो बाग वगेरे मां एमने अभिनाई आप्यो हतो। बहुरूपी संस्था तरफ थी अभिशेक, जगडो, अनुकंपा वगेरे नाटको लालू शाहे रजु करियां। राजकारणना विशयने स्पर्ष्टूं किस्सा कुर्सीका, केवडाना डंक अने कोठानी कबूतरी वगेरे चर्चाने चकडोले चड़ी लोकप्रिय बनेला एमना नाटको छे। गुजरात नी समकाली नवी वेतनीक रंगभूमी मा प्रविण जोशी पछी कांती मडियानु नाम लोक जीभे चड़े लूँछे। नाट्य संपदा एमने उग्णिसो सडशठ मा स्थापी। आतमने ओजहल मा राख मा मा कांती मडियाना दिकदर्शन हेठल उपेंद्र त्रिवेदिये प्रध्यापक विद्या सागरनी भूमी का बजवी। खुद सारा नट कांती मडिया एमना दरेक नाटकमा अभिनाई करेज। एमने रजुकरेल रुपानतरित नाटको ते उपर गगन नीचे धरती। अमे बरफना पंकी, नोखी माटीन नोखा मानवी, वगेरे मावजत, निर्मान मुल्यो अने उतक्रुष्ट दिकदर्शन थी ओपेज। फिल्म क्षित्रे तेमने काशीनो दिकरोनु दिकदर्शन कर्युँँछे। पण हैमने हवे संपूर्ण ध्यान रंगभूमी माज केंदरित कर्युँँछे। नाट्य संपदानी अल्प जिवी अमदावात शाखामा जानीता अभिनेता अर्विंद वैद्य संकडायेला रया। फिल्म क्षित्रमा चीला चालू अभिनाई रिती थी लोकप्रिय बनेल उपेंद्र त्रिवेदी मुलेतो तख्ता अने आकाश्वाणीना जीवचे। अर्जबान साथे काम करिय। अने मुन्शीनी नवलकथाओ पर्थी तैयार थैल नाटक काक मंजरीमा काकनी यशोदाई भूमी का भजवी। नाट्य संपदामा थोडो वखत रहीने पची पोतानी संस्था चंद्रलेखा माटे यशस्वी अभिनाई करयो अभिनाई सम्राटमा अनाटक मराठी पर्थी तैयार थैयूं हतुं। जश्वंत ठाकरे एने नट सम्राट तरीके अमदावादमा मौडे थी पेश करयों हतुं। तैयार बाद उपेंद्र त्रिवेदिये फिल्म अभिनाई मा ध्यान केंद्रित करयों जुँं। रंगमंच। छेक ओगणी सो चौपन मा रंगमंच नी स्थापना थाई ते कलारसिक चीमनलाल दोशी नी प्रेरणा थी। एना महत्वना नाटकोते पत्ता नी जूड। जहर ना पार्खां राणी ने गमेते राजा असत्य नारायन वगेरे। एमा मुख्य नटों मा गोप साहिट थी ओगणी सो सित्तेर वच्चे ना दायकामा कैचे के मुंबई मा अठी सो नवा नाटकोना कुल मलीने साडा साथ हचार थी वधू प्रयोगो थाया। एमोटा भागना नाटकोना पचास थी बसो वच्चे सरेराश शो थायानू पन प्रबोच जोशी ए नोधिव एनेक्ट मार्च उग्णीसो अगना हैसी हमना गणावी गया ते नाटको एनी संस्थाओ अने एना नट व्यवस थापकोने आनो यश मालेज ए उप्रांत नोधपात्र बनेशे ते कीरण संपतनू सोगठा बाजी युनीट रंग भेरो नामनी एमनी संस्थाओ ए अगाउं सल्ग्या सुरज मुखी औने सरी जती सुन्दरी नामे नाट्य रुपांतरो पेश कर्याँ जानिता नटो चापशी भाई नागडा अने मनहर रस कपुरे शुबदा अने अगनपथ नामे तथा अभिनई भारती नामनी संस्थाद्वारा महिंद्र त्रिवे दिये धूब सली अने आतम दीप नामना नाटको रजु कर्या एज रिते मुंबई ना नोत पात्र नाटको मा अर्विंद जोशी नू काच नो चंद्र, चंद्रकांत सांगाणी नू तरस्यो संगम, तेरसी उद्देशी नू सो टच नू सो नू अने नवनीत शानू जंगली कबुतर आस्तबक मा नोत पात्र गणवा जोईये ए बधानी वच्चे संकेत संस्थाद्वारा पेश थैल सितांशू यशस्चंद्रना नाटको तोखार इकवस्नु रुपांतर दिगदर्शक महेंद्र जोशी अने आ मानस मद्रासी लागे छे नवतर प्रयोगो तरीके ध्यान खेंचे छे सितांशू यशस्चंद्रे ए पची कहो मकंजी क्या चाल्या दिगदर्शक निमेश देसाई अने ग्रहान दिगदर्शक महेश चंपकलाल लखीने नाट्टे लेखनमा नवी भात पाड़ी जे मुंबईनी आ रंगभूमी माटे पर भाषाना सित्तेर्थी वधू नाटकोन रुपांतर करवामा विक्रम सर्जनार अनिल महताने पण आ तके याद करी लेवा जुईए प्रवीन सोलंकिये पण आ अनुवाद प्रवृत्तिमा खोब भाड़ो आपयो शे अधी मर्जबान रंगभूमी परनी रजुआतमा सतत कार्यशिल रहनार अने नवा नवा प्रयोगो थी प्रेक्षकोंने मनोरंजन आपवा उप्रांत नटो साथी दारोंने पण ताली मापी तैयार करनार अधी मर्जबान आखा गाड़ा दर्म्यान पण खोब सक्रिय रहा एमनी पचास वर्शनी कारकिर्दी बवरंगी हती नाटकोनी एमनी पसंदगी पण इटलीज प्रयोग लक्षी हती कातरियूं गैप, अर्धी राते आफट, लकडे का लाडू, काका थाया वांका वगेरे एमेच्योर ड्रामेटिक सरकल नामनी पोतानी संस्था द्वारा रजू करया इब्टा, आईएंटी, बॉम्बे प्लियर्ज, थियेटर ग्रूप वगेरे संस्थाओ साथे पने संकड़ायला हता अंग्रेजी नाटको माटे एमने मुंबई माँ प्रेक्षक वर्ग उभो करयो हतो पारसी अने गुजराती बनने रंगभूमी ना कलाकारो ना एक गुरू कहवाता नाट्य शिक्षन आपती संस्थाओ साथे एमने घनिष्ट संबन्थो राख्या अधी जाते लखता, अभिनए करता अने नाटको नू दिखदर्शन करता फिरोज आटिया एमना पहला शिश्य एमने नाटको तो लख्या, पन किर्ती एमने मली नट दिखदर्शक तरीके तखताना नाटको मा एकज पात्रनी आजु बाजु अनेक नाटको लखी ने फिरोज आटिया ए नवी भात पाड़ी एवुँ पात्र ते बहराम इरानी एनो अभिनाई पन फिरोज जाते करता आश रेणीनों बहरामनी सासु खोब लोक प्रिय थाई हुँआतू अधीना बिजा शिश्य ते होमी तवडिया दोराब महता साथे मलीने तेमने नाटकोई लख्या आ नाटको बिजा जूतो करता अने होमी तवडिया पोते मोटे भागे फिरोज आटिया अने परमसुख पंडियाना नाटको रजु करता अधीना त्रीजा शिश्य ते बरजोर पटेल भारतिय विद्या भवन नी नाट्य स्पर्धा मा थी बरजोर जड़क्या अने अधी साथे अनेक नाटकों मा काम करियू 1966 मा बरजोर आईन्टी मा जोडाया अने एना अनेक पार्सी नाटकों मा अभिनाया प्यो रूबी पटेल ने अधी किशोरा वस्थाथी ज तखता पर खेंचिलावया रूबी ओगणी सो अड़सट थी आईन्टी मा जोडायी बरजोर नी साथे अनेक नाटकों मा अभिनाया प्यो ए बन्नेनु घंबिर विशोय वस्थु धरावतु नाटक ते हलो इंस्पेक्टर आ उप्रांत तखता पर नाम रोशन करनार मुंबई ना कलाकारो दिन्शा दाजी दिव्या कॉंच्राक्टर मुंबई स्थित हाता तो यजदी करांजिया, रोहिन महरनोश वगेरे सूरत स्थित हाता गुजरातियोंने पारसी बोली एनी रीत रसम वगेरे खुश-कुशाल रसना विशय रहाँचे ए उप्रांत ए प्रजानों विशिष्ट मिजाज एनी मस्ती औने खास प्रकारनूं हास्य गुजरातना रमुजी नाट्य औने थेटर कर्ममा विशेश जग्या करी आपे छे कोई प्रकारना दंश के डोल वीना आ प्रजा जात पर हसी शके अने एटले समाज परना एमना कटाक्षो धार-धार नीवडे अधी मर्जबान ना एक नाटक मा अशलिल तानों आक्षिप मुखनार एक प्रिक्षक एमने त्या आवेश पुर्वक धसी आवेलो अने त्यारे पुताना घरना वेंटी लेटर मा थी पाडोश मा रहता दंपत्ती ने चोरी छुपी थी जोवा उँचा स्टूल पर अधी साहेब एमने चड़ावी शकेला आ घटना प्रक्रिया थी ए प्रेक्षक जहरे जागरत थयो त्यारे खुला मने ए बनने हसी पडेला आवा प्रसंगो सेंसरशिप नी प्रथा अधीनो रंगभूमी प्रत्यनो अपिगम प्रेक्षकोनु मानस अने मानव मनना गहन गहवरोना निरूपण नी क्षमता दर्शाविया पेजे आ गाला ना मोंबई ना अन्य खोब नोधपात्र नट दिगदर्शको मा जेमने एक साथे मुकवा पड़े ते प्रताप ओजा मधुकर रांदेरिया वनलता महता विश्नुकुमार व्यास उश्रा मलजी तरला महता वगेरे छे इप्टा, रंगभुमी औने बिजी अनेक संस्थाओं मा अभिनाय औने दिगदर्शन करता प्रताप ओजा आजे पन इतलाज सक्रिया जे प्रशिष्ट गुजराती साहित्य क्रूतियो, जीवन कथाओ, सामाजिक औने अईतिहासिक नाटको, रुपान तरो औने नृत्य नाटिकाओं मा तेमने काम करिऊंजे रेडियो औने टीवी नाटको, तेमेज हिंदी औने गुजराती चलचित्रों मा तेमने अभिनाय आप्यो जे ए बधानो कुल आकडो सवा सो ने वटावी जाये शे विश्णु कुमार व्यास नानी उम्मर्थी तखते खेंचायेला राजकोट नी धर्मेंद्र सिहिंजी कॉलेज मा रमनलाल यागनिक नी दोरवणी मा पहली वखत मौय चुनो चोपडी मुंबई मा नाट्यनो डिप्लोमा मेढवी विश्णु कुमार इप्टा मा जोडाया ओगणी सो अड़तालिसमा रंगभूमी संस्थामा पछी रंगमंच अने आईन्टी मा तेमणे अनेक भूमी काओ बजवी दिगदर्शन करिऊं नाटको लख्या नाट्य ताली मा पी रंगभूमी संस्थाना नाट्य रंग मासिकनु संपादन करिऊं आकाश्वाणी पर्थी अनेक नाटकोंने तेमने वाचिक अभिनाई थी भरी दिधाशे जहर तोपीधा ना गोपाळ बापा, मृच्छ कटिक ना चारुदत अने रेतीना रतनना दिवान बापू हजी आजे अनेक प्रिक्षकोंने याद हशे रंगीलो राज्जा ना हस्मुख बहन अने स्नेहना जहरना नैना बहन तरीके अभिनाई आपनारा वनलता महता गुजराती रंगभुमीना खोब सम्वेदनशिल अभिनेतरीश तेमने साठ थी वदू पात्रों तखता पर रजु करियाँज धरा गुर्जरीमा धरा, अल्ला बेलीमा देवबाई, घरनो दिवोमा अर्विंदा, प्रुथवी वल्लभमा म्रुणाल वगेरे तेमने नाटकनी तालिम लिधी चे अने आपी जे अनेक मान अक्रामोना ए अधिकारी बन्या जे मुंबईनी केटली ए संस्थाओं मा काम करियूंज बाल नाटको रजु करवा तरप हवे ए विशेश प्रिती धरावी रायाँज लेखन, दिगदर्शन, अभिनाए अने नाट्य सिद्धान्त नी चर्चा विचारणामा सक्रिय भालो आपनार मधुकर रांदेरियानू अधुरू रहेलू सौथी मोटू प्रदान तिक गुजराती रंगभूमी नो इतिहास नू संपाधन कारियू एमने अभिनाए नानी वैथी शरू करेलो, परंतु आवा शत प्रयोगी अनेक नाटकों मा एमने लोक जाहना मिलवी लग्ननी बेडी, रंगीलो राज्या, काकानी शशी, विद्या वारिधी भार्वी, एमनी विविद सेवाओ बदल अनेक पारी तोशीकों मिलववा उप्रांत विदेशों मा पन नाट्य स्पर्धाओना निर्णायक तरीके एमने काम करियू हतू स्व लिखित आत्म कथानात्मक एक पात्री नाटकनो स्व अभिनीत एमनो प्रयोग ते, तुँ अल्या कौन? लगबग अर्धा सैकानी अभिनेत्री तरीकेनी कारकिर्दीमा, अनेक दिगदर्शकोनी दोरवनीमा, विविद स्थले त्रीस प्रलंब नाटको अने बस्सो ए वगेरे साथे ए संकड़ायला हता, रंग भुषा, वेश भुषा, प्रकाश आयोजन विनापन, खोब साधाई थी पेश्थ थतां, एमना नाटको मा स्वईचिक फाडा थी प्रेक्षकोने नाटको जोवा उशाबहन निमंत्रे, एटला फाडा माज नाटकनो खर्च रंख्यामा ओछा, पन गुणवत्तामा वधी जाए एवा जे नाटको साथे अभिनेत्री तरीके संकड़ायला, एमा रंगीन रमकडा, मलेला जीव, सहाराम बाइंडर, गिदडा, मीन पियासी वगेरे नौध बात्रज। दीना बेन पाठके, वनलता महता अने उश्रा मलची वगेरे नी साथे गुजराती रंगभूमी ने पोताना अभिनाई थी खुब सम्रुद्ध करी आपीशे। शान्ता बेहन दिल्ली नी बाल रंगभूमी मा सक्रिय जे। राष्ट्रिय नाट्य संस्था एनिस्टी दिल्ली साथे पन संकडाये ला हता। एमने आतमनी रजुआत मा प्रेक्षकोंने एरुड्राम बताविय। तो मुठी उचेरों मानवी मा समुद्रनु तोफान चित्रित करिय। कीरण संपटे हिम अंगारामा पसार थती ट्रेन थी लोकोंने आजी नाख्या। अने नारण भाई मिस्त्रिये दानवीर जगडूशा नाटकमा समुद्रमा चालता बेवहानों थी प्रशन सा प्राप्त करी। सन्नी वेशनी आ कलामा छेल परेशनी जोडी, नारण मिस्त्री, सुरेश व्यास, नगीन राजपूत अने मन्सुख जोशी तथा गउतम जोशी नो सर्जनात्मक फालो हतो। अमदावाद अधर्म्यान एमने अनेक देशो नो प्रवास करी, नाट्य तत्वना अनेक पुस्तको लखी, रेडियो अने टीवी वगेरे माटे, पुताना गहन गंभीर अवाजे, मध्यम सूझती निर्मानों करया। पत्रकारत्वना क्षित्रे पण तेमने खूब फालो आपयो। एमने जी महत्वना नाटकोनू दिखदर्शन करियू। एमा आटला ओ विस्मरणिय जे। शिक्स्पियर नू मैकबेथ, 1964, वसंत कानेट करनू राइघड जारे जागय जे, 1966, दर्शक नू परित्राण, 1967, रसिकलाल परिक नू शर्विलक, 1908, नट सम्राड, वगेरे। नाटकनी पसंदगी एनी भजवणीनी रीती, निर्मान मुल्योंनू आयोजन, साथीदारोंने तालीम, वगेरेमा जश्वन्त ठाकरना, जगत साहित्यना उंडा, भ्यास औने दिर्ग कालीन अनुभवनो व्याप हम्मेशा देखाए। दिगदर्शक केंदरी स्तबक सुंद्रीनी साथे एमना फाडा थी, आ इतिहास मां जुदो कंडारी शकायोजे। सातत्य मली रेज। गुजरातनी आ समांतर रंगभूमीनी विधापण, एमनेज दर्शावेली दिशामा विक्सीज। एपण जेम स्वाभाविक छे, तेम एमनीए साथो साथ थोडूंक मुंबईनी गुजराती धन्धादारी रंगभूमीना अनुसरन रूपे, के अमदावादनी जवनीका वगेरेनी प्रणालीने अनुसर्थी अर्ध व्यवसाई रंगभूमीनी केडिये, नाट्य थेटर क कर्म थाया कर्यूंजे, चंद्रवदन महता, जश्वन्त ठाकर अने एमना अनुगामियो ना पिला नाट्य थेटर कर्म पर, मुंबईनी गुजराती रंगभूमीनो चलकाट, चमकाट कोई माठी असर करी शक्यों नथी, इटलूंच नहीं, पन पहला, मोटे भागे लेखन मात्र प्रतिक्रिया तरीके उठेलो एपसर्ड नाटिकाओनो उचालो, अने एपछी एने हकारात्मक दिशामा वाली आकंठ साबरमती जेवी प्रवृत्ती मा एसंलग न थाई, आजे भजवनीमा भले थोडू, पन लेखन मा खुब नोतपात्र शैली परक्तानू प्रदा सामे अल्प संख्य अने क्यारिक तो एक के द्वी प्रयोगी नाटको पाछड आ समांतर रंगभुमी ना कलाकारो, रियाज अने रजुवात्मा कैम महिनाओ खर्ची काड़े शे, एपण आ वात पर्थी समझाय शे बंबई आश्रत प्रयोगी सर्जनों मा थी अर्धा जेटला तो गुजरातना शहरों मा रजु थतां होवा थी, गुजरातमा मध्यम वर्गी नव धनिकोनो एज नाटकोने आश्रय आपतो समांतर प्रिक्षक वर्गपन छे, तो मात्र समांतर रंगभुमी नोज चाहक अन प्रोच्चाहक वर्ग पन गुजरातमा छेज, टीवी ना कहवाता आक्रमणे एने जे माठी असर करेली हाल जनाय छे, ते पन अल्प जिवीज होई शके, दरपन, डॉक्टर विक्रम साराभाई ना पतनी अने विख्यात नर्ती का मुरुणाली नी साराभाई ये ओगणी स रजुआतमा समांतर गुजराती रंग भूमी मा एने नौतपात्र प्रदान कर्यूंज, एनी नाट्य शाखानी शरुआत थाई ओगणी सो ओगण साहिटमा, जहरे कैलास पंड्या अने दामीनी महता दरपन मा जुडाया, नाट्य विद्या मंदीर अने नट मंडल मा कैलास पंड्याय सुंद्री अने जश्वंत ठाकर पासे, तो जवनी कामा हरकांत शाह पासे दामीनी महताय तालीम लई नाट्य क्षित्रे नाम काटियूं हतुं। त्यार्थी अठी दाय का सुदी दरपने हम्मेशा विशिष्ट प्रदान कर्यूंज, शरुआतना पांचेक वर् मुख्यत्वे टागोर ना नाटकोना अनुवादो। चंद्रवदन महता, चुनिलाल मडिया, जयनती दलाल वगेरेना नाटको। क्यारेक रगुनात ब्रमभट अने डाया भाई धौल्शाजीना नाटकोनु निर्मान। ओगणी सुसित्तेर्थी तो वर्से एकनी सरेराश नवा लेखक ना नाटकनी रजुआत। नाट्य तालिम वर्गो, भवाई संशोधन, गुवर्धन पंचालनु भवाईनु आहार्य, अने भवाईना कलाकार, चीमनलाल भोजकना सत्वारे, जुनी नवी भवाईयोनी रजुआत। दरेक नाट्य निर्मानमा लेखन, अभि नवी के कसब मा कई ने कई नवुं तत्व, क्यारेक मात्र प्रयोक खातर एकादबे रजुआतो, तो क्यारेक प्रेम रंग जिवा नाटकना असंख्य प्रयोगो वगेरे, दरपने लिधेली दिशाना सीमा स्तम्पोजे। युरोपीय नाट्य प्रवाहना अधकच्रा 166 मां आवेला एपसर्ड ना उचालाने बिजेज वर्षे, मधुरायनु नाटक कोई एक फुलनु नाम बोलो, दरपन द्वारा बजवाय, अने ए रिते एपसर्ड ने पन एक समानतर नव नाट्य थियेटर ना दरपन चीन्थी आपे, एना पांच वर्ष पछी आकंठनी नवी दिशा दर्शावनार मधुरायने ए रिते एकाद दायका माटे स्थिर करिया पे, एपन दरपन नी बुलन्द हिम्मत अने द्रष्टीना द्योतक छे। कन्सुरी 192, लीला बकुलतरि पाढठी 193, लीला नाट्य लाप्षंकर ठाकर 1935, मन्सुखलाल मजीठी या लाप्षंकर ठाकर 1916, सागरीका शिवकुमार जोशी 1917, महाबिणिषक्रमण, मुकुंद फरिक 198, पीळु गुलाब अने हूँ, लाप्षंकर ठाकर 1911, जशुम आ नामावली अने वीगतो दर्शावी आपे छे के आजे गुजराती नव नाट्य लेखनमा मोटा भागना सक्रिय लेखाकोनू एक एक नाटक जाने अभ्यान तरीके दरपने रजु करियूं। एमा बहु संख्य प्रयोगो करता एनी प्रक्रिया महत्वनी रई। दरपन जेवी अने करिते सम्रुद्ध संस्था एक करे ते उचित पन जे। एना अभिनेताओं मा केंद्र स्थाने हता कैलास पंड्या अने दामीनी महता। स्वतंत्र अने संयुक्त रिते दिखदर्शन अने आयोजनमा आ जोडिये स्थाई काम करियूं। एमने सत्वारो आपयो प्रभाबेन पाठक, अन्सुया सुतरिया, दुर्गेश जानी, चीमनभाई भोजक वगेरे। कैलास पंड्या अने नटमंडलना नाट्य आदर्शो पुतानी समग्र प्रवृत्ति दर्म्यान जालवी राख्या, एपण ही नौत्मू जोईए। वडुद्रा वडुद्रा युनिवर्सिटीक अक्षाये नाट्य विभाग मां 1915 मां शरुथायर थियेटर तालीम ना भाग रूपे पहले थी विशिष्ट नाट्य रजुवातो थाया करीजे। त्या नाट्य तालीम साथे चंद्रवदन महता, जश्वंत ठाकर, रमेश भट, मारकंड भट, उर्मेला भट, यश्वंत केलकर वगेरे संकड़ाये लाहता। अन्य नाट्य शिक्षको अने विद्यार्थियोना निर्माणो पण नाट्य विभाग अने एनी रेपर्टरी नट घरमा सतत धता रहाजे। आ दिकदर्शको अने त्या तालिम पामेला अन्यो द्वारा समग्र गुजरात नी नाट्य प्रवृत्ती उपर पण प्रभाव रयोजे। आविभाग तरफ थी रजुथायेला महत्वना नाटकोमा टागोर नू नंदीनी, कालिदास नू शकुंतला, शिक्स्पियर नू वेनीस नू वेपारी, बोधायन नू भगव दज्जुकियम वगेरे। मौलिक नाटकोमा चंद्रवदन महतानू आनल दे, होहोलिका, धरागुर्जरी, माजम्राद, अत्रलुप्ता सरस्वती, मा, वगेरे, अन्य लेखाकोमा जैनती दलालनू जोईये छे, जोईये छे, दर्शकनू परित्राण अने सुभाश्चानू सुमनलाल टी दवे, वग प्रयोगो करी जोया, पसंदगी पन वैविध्य पुरुन राखी, इस समग्र प्रवृत्ती मां हता त्यांसुदी जश्वन्त ठाकर केंद्रे हता, अने उग्णिसो साहिट पची मारकंड भट, यश्वन्त केलकर, उर्मिला भट अने एमना विद्यार्थियो, साथी दारो विशेश प्रकार्नी समझ अने बढ़तराथी मथामन कर्या करी, बहु जाजा प्रयोगो भले हम्मेशा नथी थाया, पन दर्वखते एने उन्मेशो नवा दाख्या छे, मारकंड भट्टे वडुद्रामा तालिम लई थोडो वखत सवराष्टर संगीत नाटक अकादमी मा नाट्य विभाग ना वड़ा तरीके काम कर्यूं। परित्राण, दर्शक, फिंगरप्रिंट, अनुवाद। नाट्य तालिम साथे संकडाई, शेतलने काठे, धरा गुर्जरी, वसुंत्रान वाला दवला, वगेरेमा उम्दा अभिनाया आप्यों। हवे तेओ, फिल्म क्षित्रे कारियर रत्छे। अनेक नाट्य मंडलों साथे आ दंपत्ती संकडाईलूं छे। सदा बहार, मारकंड भट, नाट्य विभाग माथी ताजेतरमा निवृत्त थवा छतां, आक्षित्रे नवू करवा हजी ये थन गनी रयाचे। त्रिवेणी संस्था ए घणा स्वतंत्र नाट्य निर्माणों करयाचे। अने मंचन कलाना महानु भावोनू बहुमान संस्था किये रीते करवानी प्रणाली जालवी राखेशे। आ संस्थाना प्रारंभना वर्षो मां नट दमपत्ती, नटु पटेल अने सुर्य बाळा पटेल संकड़ायलू हतु। बन्ने अनेक नाटकों मां अपिनाई करयोशे। नटु भाईये चरोत्री वातावरणनू नाट्यात्मक पात्र चतुर मोटा आकाशवानी माटे सरजियू हतु। अने खेडा जिल्ला माटेना इसरोना ग्राम टीवी प्रोग्राम दर्म्यान आ दमपत्ती अने हरिश पटेलना सत्थवारे हस्मुख बाराडिये 1935 सित्यो तेर माँ टीवी ना परदेश रेणी बद्ध अवतार्यों हतु। गुजराती टीवी नी ए प्रथम नाट्य श्रेणी गणाये छे। वडोद्रा नाट्य विभागना थेटर कर्मी यश्वंत केलकर पण सवाई गुजराती तरीके जानीता छे। तेमने नाट्य तालिमनी साथो साथ नीरद छाया, शिवकमार जोशी, मदीरा, चंद्रवदन महता अने सुमनलाल टी दवे, सुभाश शा वगेरे नाटकोनु दिखदर्शन कर्यू। परित्राण मा शकुनी वगेरे तेमनी महत्वनी भुमिकाओ जे। गुजराती उप्रांत मराठी मा तेमने तख ताना कसब अंगे पुस्तको लख्या जे। प्रकाश आयोजन औने ध्वनी सैयोजन मा पन महत्वनु प्रदान कर्यूं जे। शत खंड, प्रेम तुजा रंग असा, एमना मराठी मा दिखदर्शित यशस्वी नाटको जे। नाट्य विभागना वरिष्ठ अध्यापक, र नाट्य तालिमनी साथो साथ रजू करया। रंगावली नाट्य जूत लगबग एक दायकासुदी सतत काम करतू रहूं। जेन केंद्रमा हता नट अने दिखदर्शक उत्पल त्रिवेदी। स्तमे चोर, खुष्णुमा खयालनो खेल वगेरे। आसंस्थाय रजू करया। हरीश पटेल, जन्मेजै त्रिवेदी, आशिश दवे, हिमान्शु बुच, शैलेश त्रिवेदी, उटपल त्रिवेदी वगेरे रंगावली कशूंक ना नटो दिखदर्शकोए मलीने लगबग पंचो तेर नाटकोनी पांचोथी वधू रजुवातो करी। खुष्णुमा खयालनो खेल, आ भवाई टेलिविजन उपर पण खुब प्रशनचा पामी हती। गुजरात थियेटर ओग्णिसो भवन्द वारा एक मुरखने एवी टेव अने प्रीतन करियो कोई जेवां डजनेक नाटको रजुथायां। एव प्रांत राष्ट्रिय कला केंद्र, कलाक्षित्र, भारतिय कला भवन, रंगदर्शन, वगेरे संस्थाओए सतत नौधपात्र प्रयोगो करें। नडियाद मा सन्निष्ट कलाकार अने दिगदर्शक, गोविंद्राम व्यासे, नडियाद कला मंदिरना उपक्र में अनेक नाटको करी गुजरातनी संसकार भुमीनो नाट्यरस जीवतो राख्यो। राजकोट मा सवराष्ट्र कलाकेंद्र, ओगनिसो सुडतालिसना हर्ता फर्ता थियेटर द्वारा प्रयोजन लक्षी नाटको ना नोधपात्र प्रयोगो थाया। ओगनिसो अठावन मा शरू थायल राजकोट नी रंग जियोत संस्थाये केटलाएं त्रियंकी नाटको भजव्या। ओगनिसो पंचो तेर मा शरू थायली नटराज आर्ट संस्थाये पन खुब काम कर्यूंचे। एमा देवेन शानू पढ़चायो निरंजन देशाईनू तरता पत्थर मुलराज राजडानू चकडोड वगेरे ध्यान खेजेज। जगदिश दवे, मीना इरानी, भासकर महता वगेरे कलाकारों एमा बहार आव्या। राजकोटना कलाकारों मा सुरेश रावले समवेदनशिल कलाकार तरीके त्रणेक दायका सुधी तख्ता पर काम कर्यूं। प्रबोध जोशी नू पत्तानी जोड एमनू लोकप्रिय निर्मान हतूं। समान्तर प्रवा ओग्णिसो साहिट थी शरुत हतो नट व्यवस्थापक केंद्री स्तबक हजी आज सुधी समान्तर रंगभूमी नोई गालो रयो जे। त्रोण दायका सुधी विस्तरता आ आख्खा स्तबक मा अत्यार सुधी मा जोई गया ए मुझब केटलाई प्रवा हो उनमेशो विद्रो हो वलनो देखा देच। रंगभूमी नट केंद्री प्रवृत्ती छे। देशे देशे काले काले एम ज रव्यू छे। एना अनेक सुप फडो शोधवा जवाँ पड़े एम न थी। शिक्स्पियर, मॉलियर, स्तानिसलवस्की, जौन गिल्गुड, लॉरेंस ओलिवियर, शिशिर भादुरी, बाल गंधर्व, बापुलाल नायक, प्रविन जोशी, वगेरे मोटी नामा वलीना एतो मात्र थोड़ा उदाहरणो जे। रंगभुमी मा नट केंदरस्थाने होई, अने हववोट जुईये, एनूज माध्यमचे, परन्तु, नट केंदरस्थाने होई, तो एक वात बनेज, नट लेखक होई, तो 2G, नट दिग्दर्शक होई, तो 3G, आने नट व्यवस्थापक होई, तो चोथी वात बने। एना उदाहरणों औने परिणामों नुँ पुनरावर्तन करवानी अहीं जरुर देखाती न थी। इटले तो 1923-1949 नी जुनी धन्धादारी मुख्य नट दिगदर्शक केंदरी रंगभूमी ने समांतर नवी रंगभूमी नी जिहाद जागी। मालीको शराफो ना जुनी ना स्तबक ने समांतर लगभग नवी ये नाट्य मंड़ों नी रचना करी। अने 191959 थी नवी रंगभूमी मा जिपुख्तता आवी एमा स्वाभाविकज दिगदर्शक केंदर मा आवे। जाने आखी प्रवृत्ती नू ए दिगदर्शन करतो हतो नाट्य ताली मा आपतो हतो। केवा मौलिक नाटको करवां भवाई माथी शूँ अने केवी रितेलेवूं भगीनी भाषाओमा शूँ उत्तम छे। विदेशो माथी शूँ आयात करवूं ए पण दिगदर्शक केंदरी स्तबक मा स्पष्ट थाईूं। नाट्य सिध्धा मन भूमी हती अने रंगमंडल पासे काम चलाव जग्या हती। आ बन्ने मंडलों अम दावादनाज हतां ए पन नोधूं जोईए। आ दर्म्यान धन अने किर्तीना साधन तरीके तैनी मुद्रा एवी उपसी हती। एटले जूनी रंग भूमी नी जैमज मुंबई शहर नी क केंद्रमा होवूं अगत्यनु छे ए समझाता जे बन्यूं ते आपने हमना जोई गया छिये। आ हजी गईकालनी वात छे। आजनी ये एज वात छे। मात्र आजनी ए वात मा एक नवूं तत्व उमे रायूं छे। नव थिएटर नाट्य कर्मनूं। सत भाग्ये लेखन अने भजवनी एमा साथे छे एटले एने ए रिते जोई ये। गुजराती रंगभूमी ना इतिहास मा दिगदर्शक केंद्री स्तबक जेटलोज आ गालो आ रिते वधु महत्वनों बन्योजे। 1966 आ पेटा स्तबको कैंक आवा जे। 1966 मा नट व्यवस्थापक केंद्री प्रवृत्ती स्थेर थाई गई हती। एना नाटको भजवनी रिती, प्रेक्षकोनी रूची, कया प्रेक्षको केवा नाटको मागता हता, ए आ नटो मंडलोए सवने समझावी दितु हतु। एना विदेशी रुपांतरो आखना पलकारे पल्टाती, नाट्यात्मकता थी, प्रेक्षकोमा रूमांच जगावी रया हता। दिगदर्शन उप्रांत आ नट मोटा भागना निर्णयो लेतो थाई गयो हतो। एमने नामे बॉक्स ओफिसे लाईनो लागती। तेथी एमने प्रश्नकरिशका एम नोतु। एकांकियो पन पुषकड भजवाता अने लखाता हता। परन्तु नाट्या लेखकने रंगभूमी मां स्थान नोतु। नट मंडड़ी औने लेखक बनने ए समझता हता। एमा एकांकी लेखाने उगणी सु छासठ मां मोटो वडांक लिदो एपसर्ड ना प्रवाहनो। एनी खुब वीगते वाद एकांकी ना प्रक्रण माजोई शकाशे। अहीं एटलूं उमेरिये के एमानू घणूं प्रेक्षकोने ना समझाय। पणे एमने रोमांच जरूर थायो। युरोपीय धन्धादारी एपसर्ड के प्रयोगशिल भजवनी रिती थी अजान परंतु मुद्रित प्रकाशित नाटको थी पांच सात वर्षे छपाईने गुजरात पहुँचे त्यारे। परिचित बनेला कविताक्षित्रे रे मठनी प्रवृत्ती थी ध्यान खेंची रहेला कवियो ए डॉक्टर मीनू कापडियाना सत्वारे 1966 मा एक उंदर अने जदुनात नाटक लख्यूं अने भजव्यूं। एनेज समांतर रहस्य, रोमांच अने अव नवीन तकता सूजवाडूं कोई एक फुलनू नाम बोलो 1968 मा आवियूं। अने उग्णिसो सित्तेर मा श्रिकांत शाहनूं मानो मन्ना गहवरो अजवाळतूं तिराड बजवायूं। एनेवली जुदाज प्रकारनी अनुभूती प्रिक्षकों मा जगावी। उग्णिसो चासट इकोतेर वच्चे पुषकल एकांकी खेडान थोयूं। पण युनिवर्सिटी ना युवक नाट्य महोत्सवो बंद थतां ओग्णिसो इकोतेर पची एकांकी भजवनी ने असर थाई आने पचीना बैचार वर्ष थोड़ा एकांकीयो लखाया छपाया पण तखता पर बहुर जुआत ना पाम्या। गुजराती युवा वर्ग ने महोत्सवो मा नवुं करी जोवानो उच्सा हतो पण महोत्सवो नी बार एपसर्ड ने एजाजो वखत जोई न शक्यो। ओगणी सो बहुत्तेर इटले कदाच नवी खोज करवी पड़े एवी आंतरिक जरुरियात उभी थाई अने ओगणी सो बहुत्तेर मा आरंभाई आकंठ साबर मतीनी प्रवृत्ती। हती तो नवू वातावरण समझवा नाट्यक्षण ने लीला इंप्रोवाईजेशन रुपे एकांकी मा ढालवानी अभिनित थवा छतां लेखन केंदरी लेखकोंनी कारिय शाड़ा ए मोटे भागे तखता वीना अमदावाद नी विद्यानगर माध्यमिक शाड़ा ना प् मधुराय, लाप्शंकर ठाकर, चीनु मोदी, मनहर मोदी, मुकुंद परिख, इंदु पुवार, हस्मुख बाराडी, रमेश शा, हिरेन गांदी, सरूप द्रूव वगेरे थियेटर विशे एटले के लेखन अने भजवनी बनने विशे नवी रिते विचार्वा माड्या ह आ पहला, हस्मुख बाराडिये 1931 मा पोतानु पहलू शैली परक नाटक काळो कामळो मोस्को मा लखे लिधू हातु। पची बढ़ो बांखणू देखाती दिशामा, 1935 वच्चे सीमा स्तंप बनेली आकंठ साबरमतीनी शरूआतनी प्रवृत्तिये नाट्य लेखन अने भजवनीमा नवा अभिगमो उपसाव्या। आने 1935 नाट्य मंडलियो अने नट व्यवस्थापको नी विगतो मा जोई गया एमुजब। आदर्म्यान मुंबईनी नवी गुजराती व्यवसाई रंगभुमी गुजरातना शहरों मा स्लिक, क्लीन, एफिशेंट नाट्य रजुवातो करीज रही हती। एटले जाने 22 प्रवाहो एक साम्टा देखाया छे। नट व्यवस्थापक केंदरी मंड़ोना कुमारनी अगाशी सिवाई। रुपांतरित नाटको नवा प्रवाहना लेखाकोना दरपन द्वारा अल्प संख्य निर्मानों अने नव नाट्य कर्म प्रत्ये एना सर्जकोनो विकास पामतो अभिगम। अने आज वर्षुमा गुजरातना शहरों मा नव धनिकोनों जे नवो प्रिक्षकवर गुभू थायो हतो। धन्दो मुंबई साथे चालतो होय एडले त्यानी धन्थादारी भलामने अमदावाद मा सहकारी दोरणे बंगली ओबांत्वानी। सोसाइटियों ना स्थाने फ्लैट शॉपिंग संकोलो जेम आवया, एम गुजरातना शहरों ना आर्थिक साथी दारोए दलाल वचेतियाओ द्वारा मुंबईना मंडळों पासे नाटको कराबवा मांडया। मुंबईनी मंडळियोंने बॉक्स ओफिस नी अनिश्चित्ता माथी छुटकारों मले। अमदावाद मां कमीशने काम करता वचेतियाओ, मुंबईनी मंडळियोंने प्रवासना बधाशोनी आवकना वचनो अगाउथी आपी शक्तां। इटले दलालोई पेटियूं रड़वा माडया। गुजरात ना शहरों ना व्यावसाईक अने गिनाती मंडळोंने पोता ना समकक्ष, सम रसिया, सम फैशनिया, सामाजिक व्यवहारों माटे, रंक भुमी ना प्रिक्षाग्रों अने फोयर मा, लग्नना रिसेप्षन नी जैमज, कॉफी अने पॉपकॉन ना पैकेट साथे दिक्रा दिक्री यो गोठवी बैसाडवानू सरल अने सुगम स्थान मल्यूं। परंतु समुह नी वगदार व्यक्ति नी अंगत पसंद गी हती। अने नवू नाटक पण आवूँच तैयार कर जो एवी भलामन थती। आ वात नट व्यवस्थापक समझी जतो। नै तो पची पेलो दलाल एने समझावी देतो। अब धानू परिणाम नट प्रेक्षक ना संबंध विच्छिद मा आव्यू। आने 1935 पची नट व्यवस्थापक केंदरी आस्तबक नो एक खोब नौत पात्र प्रवाह छे। किटलाक ना मते जूनी रंगभूमी आ सदीना पांचमा दायकामा फिल्मना आक्रमन थी जे रिते हच्मची गई हती एवीज महत्वनी घटना आ सदीना आठमा दायकाना मध्यमा बनेली नट प्रेक्षक संबंध विच्छिद नी गणाईज। आ दर्म्यान थोडी मतामन पची शरू आत्मा लेखन मा अने पची भजवनी मा फरी एक मोटो वडांकावेज। जेवो मलेव तेवा अनुभवे लेखक हवे पोतानू नाटक भजववा जाते कटी बद्धवनेज। कारण के ब्रोडवे थी आवती प्रोडक्षिन स्क्रिप्ट ना गुजराती करणों भजवाता हता त्यां सुथी तो कोई लेखक नू मौलिक नाटक अनुखोड पड़े तो तखताना पग दिवाकदाच जोईपन लेतु। कोई सपष्ट आर्थिक सत्ता नहीं, तो पन कमिशन्या दलालो थी गुजरात पूर्ती चालती रंग भूमी प्रवृत्ति मा नव नाट्य लेखन ने प्रवेश क्यां थी मले। ए वखते एनेज समांतर अने मोटा भागे एनाज अनुकरण रुपे, अमदावाद ना थोडा नाट्य मंड़ो अतीरंजक, द्वी अर्थी समवादो साथे रहस्य, सैक्स, आसू अने आदर्शोने वेचता नाटको रजु करता जहता, एमा थी केटलाक नातो हजारो शोप थाया जे, फरी सर्जक मा थामन, 1936 सुधी नव उनमेशी नाट्य लेखानो थाया, पछी लापशंकर ठाकरे दर्पण मा पलोठी वाली ने मन्सुखलाल मजिठ्या करावियू, आकंठ मा एनी रचना थाई हती, त्यां पलोटा आयू हतुं, पन दर्पण मा एने नवो पछी पीळू गुलाब अने हुँ, एज रिते दर्पणने सत्वारे लापशंकर ठाकरे लख्यूं अने बजव्यूं आ एक वात। दिल्ली नी राष्ट्रिय नाट्य संस्था नैशनल स्कुल अफ ड्रामा थी तालिम लईने आवेला स्नातको मा थी किटलांक भरतदवे वगेरे अने गुजरात कॉलेज ना नाट्य विभागना स्नातको मा थी किटलांक निमेश देसाई वगेरे सक्रिय बन्या अने मौलिक अने रुपान्तरित नाटकोनी रम्य भजवणियों करी। सीधा नाट्टि निर्माण ने बदले निर्माण आयोजन औने मार्गदर्शन मा ध्यान आपवा माड़ियो। शरुआतमा धुर्जटी दिग्दर्शक हिमानशु त्रिवेदी अने पची गैरेज स्टुडियो थियेटर दिग्दर्शको जनक रावल अने मनविता बाराडी नी निर्माण तालीम संशोधन लक्षी प्रवरुत्ती ने तेमने मार्गदर्शन आपवियों एचोथी वाद आकदाच लेखक कैंदरी स्टबक हजी बनी शकतो न थी सर्जक मथामणनों स्टबक बनी शके एटली एमा शक्यता छे कॉंट्रेक्ट शोनी प्रथा थी कुलडीमा गौल भांगवा जेवी चालती नवी व्यवसाई रंग भूमीमा गुजरातना समग्र जीवनने तखता पर रजु करी एनू दिगदर्शन करी शके एवा कोई दिगदर्शक ना अभावे अने गुजराती ना नव नाट्टे लेखन ने पीछाणी एने लोको सुधी लाई जई शके एवा नट व्यवस्थापक नी खोट सालता गुजराती नो नाट्टे लेखक आवड्या एवा दिगदर्शन तरफ थोड़ा अने घणा अंशेतो कोई मंड़ी के प्रवरुत्त ना आयोजन तरफ हवे वड़ेओ छे ओगणी सो एसी एक्याशी पची दरपण पण एम ना कारणों सर नव नाट्टे लेखन ना निर्मानों चालू न राखी शक्यूं ए संजोगों मा आयोजक बनीने लेखक सर्जक मथामणनों आ पेटा स्तबक आछु पातनु ओगणी स पंचो तेर्थी परंतु स्पाष्ट रिते ओगणी सो एसी थी आरम भेशे छे छिल्ला बै दायकाना नाटको अन्या सर्जक मथामण केवी छे साव आजनी आ वात किटलाक विवे चकोना मनतव्यों टांकता थाए के वधू उचीत लागे छे आठमा दायकाना गुजराती स साहित्यनू अवलोकन करता गुजरात दिपोत्सवी आंक ओगणी सो पंच्यासी मा जश्वंत शेखडी वाला लखे छे गुजराती नाट्यक्षित्रे समानतरे वहता परंपरा नुसारी अने एपसर्ड नाटकना प्रवाहोनू विहंगाव लोकन करता लागे छे के नाटकों मा जोवा मलती खुबियों ने आत्म सात करी ने तखता रंगभुमी ना कला कौशलती अनभिग्न अने उतकट सर्जन शक्ती धरावता लेखको परियाप्त कला की ये सुजबूज पुर्वक जो नवीन नाटक माटेना सन्निष्ठ प्रयोगों करे तो परिणाम अ प्रताप सांगनी क्रुत द्वियंकी मांडवा नीचे 1911 सित्तेर श्रिकांत शाह क्रुत त्रियंकी तीराड 1922 मधुराय क्रुत चतुरंकी कोई एक फुलनु नाम बोलोतो 1911 चुम्मो तेर हस्मुख बाराडी क्रुत द्वियंकी कालो कामलो 1935 रगोविर चाउधरी क्रुत प्रताप सांगनी क्रुत मांडवा नीचे वस्तु निरुपणनी नविंता अने ताजगी दाखवतु आहलादक नाटक चे बैज पात्र पीट जवकार नी कौशल युक्त करामत तारकेक अने मानस शास्त्रिय सच्चाईनी प्रतिती करावतां सहज स्वाभावेक अने सचो वस्तु, पात्र, सम्वाद, सउष्ठव युक्त तेम गतीशिल निरुपण तेनी ध्यान पात्र विशेश्टाओ जे वस्तुनी कलात्मक रजुआत अने मानस शास्त्रिय मावजत ने लई बैज पात्र छतां आ प्रयोगात्मक नाटक भावक नो रस साध्यत जालवी वस्तु अने निरुपण बन्ने द्रश्टिये सरस प्रयोग शिल नाटक छे। तेमा थोडाज वर्षो मा परस्पर प्रेम, श्रद्धा, निष्ठा गुमावी बेठेला एटलूँज नहीं, पर पिडनमा राज्ता अने थीजी गयेली लागणियोंने निषिद्ध काम द्वारा उत्तेजित राखवा मतता, भद्र वर्गी या शिक्षित पति-पत्नीना भग्न यात्नामय जीवन अने घर संसार नू मानस शास्त्रिय कलात्मक निरुपण थोईूँँछे। मधुराय कृत कुई एक फुलनू नाम बोलो तो छिल्ला बै दायका दर्म्यान लखाएला सौथी सारा नाटकों मानू एक छे। संडोवनी, समस्या, रस, गती, साध्यन्त टकी रहे छे। सफ़ल नाटक माटे अपेक्षित अनेक खुबियोने कारणे मधुरायनू आ नाटक गुजरातीनू एक उत्तम नाटक थै शक्यूँँछे। कालो कामणोंनू वस्तु भाहियरूपमा सराल छे। परन्तु मानव मननी गतीविधी अने विवित मानवियो वच्चेना पारस्परिक संबंधोना असल स्वरूपना दर्शन अने निरूपननी द्रष्टिये संकूल छे। बहार्थी आदर्शमाई देखाव व्यवहार करता मानवियो केवा संदिक्त चारित्रेना अने स्वार्थी छे। तेनू तेमा बराब्बर दर्शन थाए छे। सामन्य देखाती घटनाना घर्बमा अही कशुक और सामान्य सरजाय छे अने ते भावकोने विचार करतां करी मुक्या छे। स्वाभाविक लागतां वस्तु पात्र समवाद द्वारा लेखाके तैनू रस पड़े ते रिते निरूपन करियू छे। रगुवीर चौधरीकृत, सिकंदर सानी, कामांध, कठोर, कुरूप, कातिल लेखायल सुल्तान अलाउद दिन खिलजीना जीवन अने कारियने नवीन अभिगम्थी रजु करवाना एक मौलिक प्रयास तरीके नौध पात्र जे। अलाउद दिन माटे करुणा अने संभाव प्रक्टाववानू लेखाकनू प्रयोजन सिद्ध थाये जे। घटनाओ वच्चे उच अमलदार वर्गनी जीवन शेली प्रगट करतूं त्रियंकी नाटक स्टिल फ्रेम उगणी सो एक्यासी अने संकुल पात्र चित्रणों मा व्यक्त थतूं सांप्रत जीवन चौराहा उगणी सो एक्यासी। एमना प्रथम नाटके गुजराती नाट्टे लेखान औने भजवनी माई रोमांज उपो करे हतो। चौराहामा निशान अच्युत एक बिजान चाहे छे। पन लगन असंभवी जणाता सैयोक्त आपगातनी योजना गड़े छे। जोके मृत्यु मात्र निशान उठाये छे। रहस्यना कलेवर ने अनुसरी ने लेखा के अच्युत ना पाखंडी उचेर ने एमाटे निमित्त ठेर्वे छे। अलबत हीराना हर नी चोरी साथे आवतो नाटकनो अंत अने प्रथम अंकना स्थूल समवादो नाट्य रूपने नबलू पाड़ी देश। नाट्यकार मंचन भुगोळ अने प्रकाश आयोचनना माहिर छे। कुतु हलने बढ़ आपवानी कुनेह धरावे छे। प्रभाकरनू पात्र चित्रण पण खूब संकुल बन्यू जे। विनायक पुरोहिते आउप्रांत कला, फिल्म अने रंगभूमी विशे अनेक अभ्यास लेखो लख्या जे। एमनू आर्ट्स अव ट्रांजिशनल इंडिया बैभाग 1906 आने 1921 खोब नौत पात्र जे। रंगभूमी ना हेतु विशे ना एमना विचारो अही नो धिये, के आपनू पुतानू जीवन, समाज, स्वत्व, सन्मान, अस्मिता वगेरेने ओलखे, समझे, धंडोले, छंचेडे, पड़कारे, एवा नाटको आपने तकते शोभावा जोईये। अनुवादो रुपान्तरो सतत नहीं, अविरत नहीं, नरी नकल नहीं, अहोभाव नहीं, बधुं विवेक साथे, आत्म सन्मान जालवी ने। अने 1931 वच्चे ना नाट्य साहित्यानी समिक्षाने अंते, विनोध अद्वर्युए, परब ना फेबरुवारी 1931 ना अंकमा लख्यूं छे, मर्जिवानी फाट मा जाजा शंक छिपलानी वच्चे चप्टी बर मोती मले, तो एनो एने आनंद होई, एवी नाट्य रचना सितान्शू, लाप्शंकर ठाकर, चीनू मोधी पासे थी मली छे, अने श्रिकांत शाहना एकांकियो, तो बाराडी नू थियेटर पण मल्या जे, हवे पेलो वस्वसो राखवानी जरूर न थी, के क्या छे नाटक। अनि ए दायकाना नाटको ना विशिष्ट अभिव्यक्ती लक्षणों, आरी ते सतीश व्यासे परब मे ओग्णिसो एकांणों तारवी आप्यांजे। मानव मनमा रहेली संकुल ताओ, चीनू मोदी अश्वमेध, रखुवीर चौधरी नजीक, पुरुष पात्रों करतां स्त्री पात्रोंनू बढ़वत्तर निरुपन, लापशंकर ठाकर, पीळू गुलाब अने हुँ, चीनू मोदी जालका अने अश्वमेध, हस्मुख बा मोदी अश्वमेध, नट प्रेक्षक संबंद अने रंगबुलाब अने हुँ, चीनू मोदी अश्वमेध, नट प्रेक्षक संबंद अने रंगबुलाब प्रयोक्तियों नो प्रयोग हस्मुख बाराडी, राईनो दर्पन राय, आखुं आइखुं फारी थी, सितान्शू यशस्चंद्र, कहो मकंजी क्या चाल्या, लापशंकर ठाकर, पीळू गुलाब अने हुँ, मधुराय, कुमार्नी अगाशी, आ बधान आटको भजवाया छे, अने भजवाँज ए लखाया छे। कारण के आजनो नाट्यकार, रंगभूमी ना तकादाथी सभान छे, अने ए द्रश्टिये, आ नवमो दायको सिद्धिवंत छे। कात्मा आवेला वडांको वलणो, उग्णिसो चासर्ट, उग्णिसो बहुत्तेर, उग्णिसो पंचोतेर, उग्णिसो एसी ना परिणा में, आ सिद्धिवंत रडियात तबक्कामा लेखक खुद नाट्य निर्माता के प्रवृत्ति आयोजन मा संकड़ायो छे। अने कशा नौधपात्र वर्तर विना नाट्य लेखन एकरे जाये शे। ए द्रश्टिये एने सर्जक मतामणनों स्तबक एना इतिहास कारने लाग्षे। आ समग्र प्रक्रियामा संडोवाईने अने प्रक्रियाथी अलग थाईने वस्तुपरक द्रश्टिये निहालता पण एटनू स्पष्ट देखाये छे के गुजराती रंगभूमी अभिनाई कला अने कसब थी भगीनी रंगभूमियोंनी साथे हरोलमा उभी रई, ठतां, रंगभूमी अने नाटक बन्नेने जरूर छे दिगदर्शकोनी, जेथी लेखक, नट अने प्रेक्षक परस्परने वधू सम्रुद्ध करी गुजरातनू जीवन पामे अने निरूपे, आ लेखकनू थीएटर छे एम समिक्षको तथा विवेचको कहवा माड़या ह तो पण, ये अमूर्त स्वरुपेज रहे, पण मूर्त स्वरुपे तो, आवा अने आटला लेखको दिगदर्शक केंदरी थीएटर समयनी राज जुई रहा छे, जेथी पिला वचेटियाओनी रंगभूमी ना स्थाने नाट प्रेक्षक नो सीधो संबंध बन्धाए, अ आने गुजराती नाट्यकारोंना नवा बढ़ूं का शैली परक नाटकोनो पड़कार ये दिगदर्शक को जीली शकें।